इस वज़े से अभिशेक बच्चन ने गुष से में काट दिये थे बहन श्वेता बच्चन के बाल अमिता बच्चन और अभिनेत्री जया बच्चन के बच्चे अभिशेक और श्वेता बच्पन में आम बच्चों की तरह की खूब लड़ाई और जगडा किया करते थे इस बारे में श्वेता और अभिशेक खुद बताते हैं सदीक के महानायक अमिता बच्चन और अभिनेत्री जया बच्चन के बच्चे अभिशेक और श्वेता बच्पन में आम बच्चों की तरह की खूब लड़ाई और जगडा किया करते थे इस बारे में श्वेता और अभिशेक खुद बताते हैं एक इंटर्व्यू के दोरान श्वेता कहती हैं एक रात ममी पापा घर से बाहर गए हुए थे इस दोरान अभिशेक और मेरी बहुत बुरी लड़ाई हो गई इस दोरान अभिशेक ने गुस्से में कहा कि मैं तुम्हारे बाल काट दूगा मैंने भी कहा कि करने की कोशिश तो करके देखो इसके बाद अभिशेक ने मेरे कुछ बाल पकड़े और उन्हें काच दिया इसके बाद मैं उन्हीं बालों के साथ स्कूल गई थी तेल लगा कर वह कटे हुए बाल देखने में बहुत बुरे लग रहे थे क्यूंकि वेह मेरे सिर के बीचों बीच थे दूसरा किसाब बताते हुए श्वेता कहती हैं हम शाम को अकसर बेड में इंटन खेला करते थे पापा हमारे लिए इंटन लाए थे खेलते हुए शटल नीचे गिर गई और मैंने कहा कि मैंने ही उठा रही शटल तुम उठाओ हम दोनों के बीट तू तू मैं मैं हो गई श्वेता आगे बताती हैं इसके बाद फिर से हमारी बड़ी लड़ाई हो गई इसके बाद अभिशेक ने मुझे नेट के बाल से बाण दिया था वह मुझे से बहुत स्ट्रॉंग था अभिशेक बताते हैं कि एक बार मैंने श्वेता को शूट भी कर दिया था वह बताते हैं कि उनका जन्म दिन था इस दोरान उन्हें ए रगन मिली थी तभी उन्होंने उस गन से अपनी बहन को शूट किया था